बाबाजी जिस तरह से कबीर का जो अर्थ आप उमें बताते हैं और जो दुनिया में उसका प्रचार हो रहा है उसमें दिन्नदा क्यों है? अलग क्यों है? डिफरेंड क्यों है वो? क्बीर जो है ना पहले वो क्बीर स्वमिर आमानंद का चेला है और वो माड़ा फेरता है वो सनातम धर्म जाया है उसका धार नहीं है सनातम धर्म में जो कुछ उसे बताया गया था प्राप्ति जो उसे बताई गई थी वो प्राप्ति उसे हुई नहीं है अब वो करने लगा वे यह जो मेरा मन है आप बता रहे थे कि ये मन तुम जीत लोगे, मन तुमारा मर जाएगा, मन शान्त हो जाएगा, मर जाएगा, मन शान्त हो जाएगा, तुमारी जो दुने अभी इच्छाएं हैं, माया की इच्छाएं हैं, वो खत्म हो जाएगी, तुम्हें मुक्ती पराप्त हो जाएगी, तो ये क्यों नहीं हो रहा मेरा मान शांत। मेरा अंदर इच्छा है माया कि क्यों वैसी की वैसी हैं तो वो बहुत देरों से लटकाते रहे आखर कुभी गुड़ापे में चला गया है। ये सब कुछ उसने अपनी बानी में लिखा है हमारे गुरू बरां साब में ये दर्ज है जो मैं कह रहा हूं। चार शबद है मैं अर्थाए हैं और हिंधी में अर्थाउंगा। वो आतम कथा है उसने आप लिखी उसमें से मैं बोल लखाऊं। फिर उसे कहा गया कि नहीं नहीं इसमें यह जो है रिद्धी सिद्धी प्राप्त होती है जो आप चाहोगे अब संसारी इच्छ हैं सब पूरी हो जाएंगी आपको जो मांगोगे वो लब मेरी निमाड माया मांगड़े की नहीं है एक तर्फ तो आप कहते थे तुमारी माया की इच्छा खत्म हो जाएंगी अब तुम कहरें माया की इच्छा तुमारी पूर्न होगी इसका मतलब है तुम उससे ठंगी कर रहे हो जो तुमने मुझे पताया था माड़ा से प्राप्ती होगी वो हो नहीं रही और एक भी आज तक जहां ऐसा आदमी माड़ावालों का नहीं पैदा हुआ जिसे ब्रम ज्यान हुआ हो जिसका भक्तों में जिकर हो जिसने ब्रम बाणी को रची हो ऐसा तो है ही नहीं जिसने राम कथा उचारन की हो ऐसा कोई रिकार्ड नहीं बाड़ा फेरने बाड़ा आई तक कोई भक्त रिकार्ड में ही नहीं तो मैं कैसे हो जाओंगा मुझे अब समझाई है कि तुमने उससे ठंगी की जब थिर वो कहता है जो बाणी में तर्ज है कि माया की भूक जिसके मन में है वो भक्ति करी नहीं सकता माया की तो इच्छ है उसके अंदर अभी तो माया की इच्छ है उसकी भक्ति कैसे कर लेगा माया की इच्छ है त्याग के ही तो भक्ति शुरू हो ली अब जो भूक है जिसके मन के अंदर माया की भूक है तो भक्ति कैसे कर लेगा भूक है भक्ति न की जय तुम तो मेरी महरें हो कहा माया की तुम्हारी इदिसे-दिस्दी मिलेगी तुम्हे इदिन चाहो के तुम्हें माया मिल जाएगी मुझोरे नि Sundays Р यह कहरा हुए भूक वकतराण कि तो भूक हो तो भक्ति करी नी सकति, यह हिर व्य जो सब्सक्राएं लेकर इसकी अर्थ अर्थ भी उन्होंने बदल दिया यह हिल्हां पेट का भूका वंक्ति कर सकता पेट का लोज भूए होता है नहीं भूख मन में होती है। पेट की भूख नहीं होती है। हमारा आपकी गाड़ी है, परोल के भूकी है यह? नहीं. लिम्टेड परोल पढ़ना है उसमें, सारा परोल पर हम धोड़ी काली कर दोगे तुम? नहीं कर पाइगा. जो लिम्टेड है, भूक जो होती है, आम लिम्टेड चीज का नाम है. जो मन में भूका कभी पूरी होती न भूका भक्ती करी नहीं सकता. इच्छा पूरी होगी नहीं, भूक पूरी होगी नहीं. तो गुरुनान के इसी कह है, भूक के भूक नहीं उतर है, भूक के भूक नहीं उतर है, जो भूका उसकी भूक तो खत्म होई नहीं सकती. चाहे बनने पूरी आपार सारी, जितनी भी स्रिष्टी के पदार्त है चाहे उसे सारे दे दो, तब भी थोड़े भूग नहीं तो मिल सकती है। तो भूग मिटनी नहीं भकती, शुरू होनी नहीं, यह तो रास्ता ही गलत है। उसने माड़ा त्यागी है, यह माड़ा अपनी लीजय है। हो मंगू संतन लेना, हाँ मैं संतन से ग्यान पदार्थ लोंगा, ग्यान लोंगा। संतन लेना संतों की बाणे में जो ग्यान होगा, उसकी मुझे बहुचार चाहिए। उससे मेरा मन, मेरे अंदर मेरे मन का ब्रहम दूर हो। जर्णाथ तूर्ज हम पे एक किस्म की जो पदार्थ फैंटा है रेणा उससे जो हमारा अकाश है रोशन होता है ऐसे ही संतों के बचनों से जो ग्यान आता है हमारे मन में पढ़ता है उससे रोशन हो जाता है मरे मन की जो भर्म दूर हो जाता है मन की काल उतर जाती है इसलिए वो कहता है देखो भाई जब उसे उसने खुद बोला ग्यान फिर वो कहता है देखो भाई ग्यान की आई यान्दी ग्यान की यान्दी क्या होती है जो ग्यान होता है उसके बचनों में, बोल में, आवाज में, वो ही संतर लेना है मैं जो बोल रहा हूँ, उसमें जो तुम्हें समझा रही है, ग्यान मिल रहा है, वो ही संतर लेना है मैं तो वो मांग रहा हूँ, कोई संत मुझे कुछ समझाए, और जो मुझे क्यान मिले, मेरा ब्रहमदूर हो मुझे उसकी इच्छा है, अब मौडा की इच्छा नहीं है हूँ मंगू संतर लेना, मैं नहीं किसी का देना, जो आप कहे रहे नो, ये लेने देने के समंध है, ये बिलकुल बकवास है, लेना किसका है, देना किसका है, परमेशर का तो दे के किसी समंगता ही नहीं, और कोई किसी को दे ही नहीं सकता, हम तो लेने वाले हैं, परमेशर त जो लेने वाड़ा दे क्या पचा रहा है। हम तो वेकारी खोद हैं सारे। वेकारी भी किसी को कुछ दे सकता है। नहीं। भगवान ही किसी को कुछ दे सकता है। वेकारी किसी को कुछ नहीं। वेकारी को लेने वाड़ा देने वाड़ा ही नहीं। हम मैं नहीं किसी का देना तो वो फिलोस्पी जो थी, उनकी सारी जो ये थी, सनातन मत ही रद कर दी उसने, ये कहके, भूके वक्त न की जाए, ये माला अपनी ली जाए, हो मंगू संत लेना मैं नहीं किसी का देना, देने लेने के समन्द है, तब जनम हुए ये बात ही गलत है, नकार दी उसने, इस बा सनातन मत का परचार कर रहे हैं, वो बीच के जित्रह उसने लिखा था, वो बीच में सनातन मत थी, उसका परचार कर रहे हैं, ये जो गुर्बानी का परचार कर रहे हैं, उसके अर्थमदल दीए, भूके बक्त न की जाए, जो भूके जाए भक्ती नहीं होती, फिर तुम ब तो श्रेष्ट मानते हैं मुसलमान, के इन दिनों में ही अल्ला के साथ आदमी जुड़ा रहता है, भुख तो हमें जोडती है, परमेशन से, दुख तो दारू है, तुम उसे कहरें भुख, खा के तो सो जाता है, आदमी वक्ती कब होती है, पेट बरके खा लेगा, तो सो और कहरें, अल्बहार थोड़ा खाना चाहिए, ज्यादा खाएगा, ज्यादा सोएगा, थोड़ा खाएगा, थोड़ा सोएगा, फिर वो कहरें, इसलिए वो कहरें है, के एह मन उल्ट सनातन हुआ, और मेरा मन पल्ट गया, उल्टा होगया, सनातन मत से, उल्ट बात कर रहा ह एल्द सनातन हुआ, इसके उन्होंने पता क्या अर्द किये. अर्द कर दिये, अरल मेरा मनितु वुट के सनातन हो गया, पहले क्या मत थी भई? इसका मतलब पहले कोई और मत थी न, उसकी वो हुए क्योすब पना कौंड थी यहां जहां जहां वो बातें थी उसे इस तरीके से बदल को पता ही को पता ही कोई नहीं, पड़ती है, वो मिले हुए हैं, ही सारे, वो सारे गांच हैं unka तो, यह चोर हरांखोरो का गांच है, गांच है तो एक ही बत कहता है, जो मेरे बर जैसा पैदा हो जाता है उस गांच का नहीं होता वो बंदा फोट देता है, यह युश्य। बन्दा फूट दिया इस लिए कहते थे आब रामण को पढ़ने मत तो नहीं तो हमारा ऐ बंदा फूट जाएगा. भुकुत से. अब पढ़ लेगे बंदा फूट गया? जे. बंदा फूट ने लगा, दुनिया पढ़ लेगे, दूसरी. ब्राह्मन का कभजा पढ़ाई पे नहीं रहा. जब तक उसका कभजा पढ़ाई लिखाई पे, जब तक अब दूसरे पढ़ने के यह तो भला हो मुसलमनों का यहां राज हो गया, भला हो ग्रेजों का जिने हमें पढ़ा दिया, यह हमें पढ़ने देते हैं। यह तो जो दूसरे हम जैसे थे, अगर पढ़ते, पढ़ाई तो उन्होंने करने नहीं दी, कि हमारा भंडा फोड़ते हैं, अगर किसी ने सुन भी लिया, उसके सीसा डाल दो कान में, कान हुमेशा के लिए बंद कर दो, यह कर्म तो यह करते रहे हैं, आज यह लोग फिर वो ह में रोशनी के लिए, अंदर रोशनी के लिए ग्यान चाहिए, अकल चाहिए, यह अकल के दुश्मन है, कि अकल की रोशनी होने नहीं देनी, यह तो अकल के दुश्मन है, यह अकल के दुश्मन है, कि हमारे लोग अगर अकल वाले हो गए तो हमारा जो, हम दोका देने हैं, चोर की चोरी कब चलेगी, जो रोशनी हो जाए, चोर जाता है अंधेरा रहे, अंधेरे में चोरी होती है, रोशनी में चोरी कैसे दरेगा, नहीं कर पाएगा, ठीक है, तो ग्यान की रोशनी, जो चोर नहीं वो रोशनी करेगा, जो चोर है वो अंधेरा रखेगा, ये कहलाते हैं ये लोगों के अंदर अंधेरे में रखके गुरू बनते हैं हम रोशनी करके सेवक बनते हैं जो रोशनी करेगा गुरू वो सेवक कहलाएगा जो सेवक है नानक सेवक है दास है कबीर दास है गुरू नहीं है कबीर दास कबीर चड़ गड़ उपर नानक दासन दास है। नान कर दासन, दासा कबीर जैसे वक्तों का भी दास हो हूं है। तेरे दासों का दास हो हूं है。 पुबलक का दास हो सूं है। तो इसे लोग गुरू कहतेewerkation, वो कहते हैं। यह भी ठंगी ہے। कुर्क्कि भामण गुरू कहला है, आद्मी गुरू हो Ring 720, गुरू बो चीज है। गुरू की हाजी में अधेरा रही नहीं सकता। लेकर आद्मी के श्रीर की रोशनी जहाँ होगा, वहाँ अधेरा होगा। जब वो भूलेगा अधेरा जब जाएगा। उसकी अवाज है नहरे को दूर करेगी। शब्द नेरे को दूर करेंगे, आदम की बोडी नेरे को दूर नहीं कर सकती, तो बोडी को गुरू कैसे मान लिए तुमने, शब्द गुरू है, उसकी आवाज में शक्ती है नेरा दूर करने की, ब्रम दूर करने की, शब्द को तो गुरू मानती है, बाणी को तो गुरू मा मानते हैं भक तो लेकिन शरीर के लेवल पे गुरू नहीं है वो संसार शरीर के लेवल पे हिंदुमत शरीर के लेवल पे गुरू मानते है राम जंदर आत्मों के लेवल तो भगवान है भग्यावान है को राजा जो है, राजा भगवान है होता है, भगवान का मतलब महल है भागवान, परवेशन ही होता है भगवान, भागवान भागशाली, राजा बढ़ने भागशाली है, भगवान का मतलब महल भागशाली है, कुछ नहीं से जज़ा है, भगवान लिका है, कि उस ततिनन्द जाएं, से जो उपर उठ गया, सो मूर्त भगवान, कुई भी हो भगवान की मूर्त है, भागयवान है, उसने अपना जो काम करने आया था, वो पूरा कल गया, जो हम कहते हैं, कि वह ये बच्चा है, ये फस्ट डिमीनर में पास हो गया, भागयवान है, अच्छे नमबर लेक हो गया, भागयशाली है, हर कलास में पूरे नमबर लेके पास होता है, टौप पे जाता है, भागयशाली है, ऐसे अपने जीवन में करने आया है, जो काम हमने कुशलता से कर लिया, भागयशाली है, भागवान का मन्दर भागशाली से जाला कुछ भी नहीं, इन्होंने इस इसके अर्थ परमेशर बना दिए, ब्रह्म यहाँ है, भगवान तो हम ही मानते हैं, भगवान तो जो आ के अपना काम सही करता है, इमांदारी अकठी करता है, अपने इमांदार सेंट परसेंट बनता है, वो बाकिशाली है, बागवान है. यह लोगों ने, इन लोगों ने, जो इनका परचार था मूर्ति पूजा, जो आदमी शरीर के तल पे अपने आपको गुरु कहाएगा, वो ही तो मूर्ति पूजा करवाएगा। जब शरीर के ताल पे जो जिन्दा है वो भूर्ती पूजा करेगा, जो आत्मा के लेवल पे जिन्दा है, वो भूर्ती पूजा करी ने सकता, आत्मा का रिष्ता है उसका, आत्मा इन्विजिवल है, आत्मा, जो आत्मा थी, रामचंद्र की, उसकी मूर्ती बनाओ, हम भी मान हो तो सही कोई, ये धोका है सरफ, ये शरीर तो कपड़ा है, उसना धार्न किया, ये तो चोड़ा है, ऐसा चोड़े बदलता रहता है, इस चोड़े की पूजा कर रहे हो, जो चोड़े में रहता है, उसकी पूजा कर रहे हो, उसकी बात करो, उसकी बात छोड़ दी, शरीर की बात कर रहें, दो करीं तो और क्या है, तो जो कभीर की बात थी, कभीर आत्म के लेवल की बात कर रहे है, आत्म दर्सी है, आत्म समझा आत्म क्या होती है, वो बात कर रहे है, लोग शरीर की बात कर रहे है, पंदत शरीर की बात कर रहे है, चरन जो होते हैं, चर्ण, जो अंदर का श्रीर है, निरा काड़, उसके जो हमारे टांग हिलती है, पॉ। जो शक्ति समें है, आलती है वो चर्ण है, जो हिलता है, जो दखाई देता है वो पैर है. जैसे आप गलब पहनने हैं, दसाना पहनने हाथ पे, जसाना शिय नहीं नज़आता है यूनिट अंडर कि उपर का बी रेगा। जीू तरखसेल अंदर रेलता है। उगलेलता हो। उगल QUEुछी माणों बाता है। जीू उस्से आगे की बात mówi। जीू हैंडगलब्ए जो फ़िखवारओ और कफड़ हऴजा है। अगर उसको नकाड़के रखते हैं फिर हिलेगा? नहीं, फिर नहीं हिलता. ऐसे श्रीर से जब उसे पाहन काड़ते हैं तो पहुं हिलेगा यह है? नहीं, नहीं हिलता है. पर चेर्ण भो है जो इसे हलाने बड़ी चीज है. कर भो है जो हाथ की उंगर को हलाने बड़ी चीज ह शक्ति है वो, उसे इलता है, लेकर चर्ण और हाथ का अंतर मिटा दिया है नोने, पैर और चर्ण का अंतर मिटा दिया, आँख नहीं देखती, आँख तो नकाल के रख देते हैं, फिर देखती है वो, जब दूसरे के, डाल देते हैं फिर देखती है, आँख देखती है, सुनते हैं सुनने बड़ा हो रहा है पर सुनने बाड़े की बाड़े की बाड़े छोड़े देखने बाड़े की बाड़े की बाड़े छोड़े बोलने बाड़े की बाड़े की बाड़े छोड़े यह जो जनता है ने जनतर इंस्टूमेंट शरीर इसकी बात रख लिए यह है है परचार हो रहा है यह बदमाशी कभीर ने नंगी कर दी जी समझें नहीं समझें इन्होंने जब तक इनका जोर चला इसे फिर डख के रखा विद्वा नहीं थे जी अब हम जैसे पढ़ लिखे बला हो मुसल्मानों का अंग्रेजों का उन्होंने हमें मौका दे दिये का इनका राज नहीं रहा तो जो जिनके कानों में सिक्के डाल दे जाते थे अब वो पढ़ लेके उन्हें ग्यान हो गया उन्होंने इनका भंड़ा फोड़ दिये बात ये है दिक्कत ही गया ये है गुरू ने भंड़ा फोड़ा उन्हें के साथ क्या हुआ क्या हुआ बंद बंद काटे, गर्म तबीयों पर उन्हें बठाया गया, सरकार से मिलके, कट्टड मुसल्मान और कट्टड हिंदू, दोनों ने मिलके, क्या नहीं किया भक्तों से, क्यूं किया गया, आज ये सवाल खड़ा है, आज भी इनके बस में हो, तो मुझे इतना इतना करके काड आज सरकारे हमारे साथ हैं, आज दुनिया का महाल बदा हुआ है, आज वर्ल्ड हमारे साथ है, इनका बस में चलता, जग रूखता है, पढ़ लिगे लोग, ग्यान बहुत ज़्यादा है, इनका जूट अब फेल होता जाता है, लेकिन फिर भी खाब देख रहे हैं हिंदू इसका मंतर में निकि घुद्धी इतनी मिलीन है, ऐसा लगता है जैसे अपनी मौत को जगा रहे हों, अपनी मौत को जगा रहे हैंगे, अगर लोगों को पता लग जया आज, कि हिंदूत्व के जमाने में वो पढ़ लिगा लिए लोगों ने, कि ये क्या करते रहे हैं, तो क क्या होगा पर उसमें, जितने लोगों को इनने ने नीच हरीजन बना के रखा, जो उनसे बिहार किया, अगर बो पढ़ लिया लोगों ने, तो क्या होगा, इनने पता नहीं क्या होगा पर, इतनी खतरनाग खेल के रहे हैं, इनने मौलू भूल जाना चाहिए था, इसकी बा मैं जर्मन में गया, जर्मन में, जर्मन के लोग इतनी नंदा कर रहे हैं हिटलर की हद से जज़ा, कि पुरा आदमी था, हम नहीं नंदा करते हैं, जो अपने बुरे आदमी हैं, हम उनकी नंदा कर रहे हैं, इसका मतलब हम उन्दी हीन हैं, यही कारणा हम गुलाम होते रहे हैं जी वो दोबान आदमी अपना future जानता है कि मुझे किस रास्ते चलना है दुनिया एक धर्म बढ़ने को बेद को मनने को बन चुकी है सारे धर्म और ये हिंदू त भी बात कर रहे हैं सारी दुनिया एक तरफ है ये एक तरफ है जी इतना नहीं पता कितना खतरना खेल आई जैसे तुम खेलने जा रहे हैं। कौन समझाए ने। हमारे देश के लिए सब के लिए खत्रा है ये। जो बाहर हिंदू है उनके लिए बहुत बड़ा खत्रा है ये। जैसे हमारे आतवादी थे मुठी बड़ सिक्षों में। उन्हें पता निदा के सिक्षों को क्या होगा। अब सामने हो गया आप सिक्षों को अकल आई है कि हमने जो मुठ चुप उन्हें समर्थन दिया है। उसकी वज़ा से हमारा ये हाल हुआ है। हमने इज़त इक रत्ती भरनी नहीं। हमने चुप समर्थन दिया है। हमने अवाज निठाई उनके खलाफ ये गलत हो रहा है। तो उसका खमयादा आज भूट रहने सिक्षों ऐसे ये भूटेंगे। बहुत खतरना खेल है। कौन सम्झाए रहने। इतने मंदर हैं बंगए। ये मंदर ये और बंग इसहे क्या होगा। इसा एक जगणा पैदा ओगा। जी जगणा। शिब भकतों में और विष्कू ब्सुमपकतों में जी बलकुब रामचंद्र के साथ ना तो गंगा जुड़ी हुई है ना जमना जुड़ी हुई है गंगा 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 जुड़ी हुई है उसके कनारे पे है, सर्जु को कोई विजूद नहीं कहीं, कोई विचारदारा ही नहीं, सर्जु तो फमेशा शूकी रहती है और ख़त्म हो जाती है, सर्जु नदी बोही है सिम्रत शास्तर की जो विचारदारा वो सर्जु नदी है, क्रिशन की गीता जो है, वो गंगा में ज मिलती है ग्यान की गंगा में जा मिलती है ग्यान की गंगा समुदर में जाती है यहां तो उसका नक्षा बना है ना कम कम समुदर से पानी जो आया है हम जो समुदर से बिश्ट के आये थे अकाज से गर्म में आये समुदर में जा मिले वो पानी जहां से आया है जहां से उपज जहें से उपजी तह मिली, अकाद से गंगा होके आई थी बादल के रास्ते, जमीन से होके वहीं चली गई, इसलिए उसे गंगा कहा है, वो पाणी जहाद है था वहीं पहुंच के आप, जहां से हम आए हैं बिछड के, वहीं पहुंच आएं, वो बचारता रहा है, गुर्मत गंगा है, ग्यान की गंगा है लेकिन पाणी के गंगा है, पाणी के गंगा तो परमान है, यहां और क्या देते परमान, वो तो परमान के तो और पे नक्षा दुखाया है, हमें समझाने के लिए, देखो भी, वो समंदर से ऐसे पाणी आया, ऐसे चला गया, हमारी उल्टी क्योंगा ऐसे आती है, ऐसे जाती है, आती है नीचे से, हम नीचे से आये हैं, नीचे जूनियों से, नर्क से आये हैं उपर को, वो उपर से नीचे को आती है पानी की गंगा, हम नीचे, बुंदी नीचे से उपर को जाती है, और उपर जाकर फट जाती है, सर बेपी हो जाती ह झाल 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 झाल